हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ पर श्याम चिड़ियों के साथ खेल रहा है। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। <laughs> चिड़िया उड़, चिड़िया उड़, <laughs> उड़ चिड़िया। <laughs> अरे ये क्या, श्याम तो चिड़ियों को उड़ा रहा है, ऐसा मत करो श्याम। अरे जरा इस लड़के को तो देखो कैसे चिड़ियों को उड़ा रहा है। ये लड़का भी ना कभी नहीं सुधरेगा। चलो जाकर जल्दी से रोकती हूँ। अरे श्याम बेटा जल्दी हटो वहाँ से, वरना चिड़िया उड़ जाएंगी। मैं जा रही हूँ ना दाना देने, चलो हटो वहाँ से। <laughs> चिड़िया उड़। <laughs> श्याम भी ना, जब चिड़िया बड़ी जाएंगी तो मैं खुद ब खुद उन्हें छोड़ दूंगी। हाँ नहीं तो चलो जाकर दाना दे देती हूँ। अरे ये क्या, देखो तो जरा कैसे दरवाजा खोल कर रखा है। ये लो मेरी प्यारी चिड़ियों, अच्छे से खा लो दाना। <laughs> कितने प्यारे हैं ये लोग, ये तो अंडे में थे तब से ही मैं इन्हें पाल के रखी हूँ। अरे सोनम रुक जाओ। नहीं नहीं मुझे नहीं रुकना, आप जाइए यहाँ से, मेरा पीछा मत कीजिए। <laughs> अरे सोनम मेरी बात तो सुन लो जरा, तुम क्यों नहीं सुन रही, पूरी बात तो सुनो मेरी। नहीं नहीं मुझे नहीं सुनना। अरे ये लड़की भी ना, मुझे आपकी बात नहीं सुननी है। आप मेरे लिए क्यों नहीं मिनी स्कूटर लेकर दे देती हैं? सारे बच्चों के पास है, सिर्फ मेरे पास नहीं है। अरे सोनम हाँ हाँ, पर मेरी बात तो सुन लो जरा एक बार। नहीं नहीं सुनना है मुझे, अब मैं राधा आंटी के साथ ही रहूंगी। आप जाइए यहाँ से, मैं आपके घर पे कभी भी नहीं आऊंगी। हाँ नहीं तो। हाँ। अरे ये क्या, दीदी और सोनम में क्या बात हो गई? चलो जाकर देखती हूँ। अरे दीदी क्या बात हो गई, आप झगड़ क्यों रही हैं? अरे राधा आओ देखो जरा, सोनम तो मेरी बात ही नहीं सुन रही है। मैं इसे कब से बोल रही हूँ मेरी पूरी बात सुन लो सुन लो, पर ये सुन ही नहीं रही। अरे दीदी लेकिन बात क्या हो गई है? क्या बात है सोनम, तुम क्यों नहीं सुन रही हो दीदी की बात? अरे आंटी देखिए ना, मैं कब से मम्मी को बोल रही हूँ कि मुझे मिनी स्कूटर लेके दीजिए, लेकिन वो नहीं दे रही है। अरे दीदी दिलवा दीजिए, क्या होता है? अरे राधा मैं वही बताने की कोशिश कर रही हूँ, सोनम के पापा वही लाने गए हैं सोनम का मिनी स्कूटर, लेकिन ये लड़की मेरी पूरी बात सुन ही नहीं रही है, तो मैं क्या करूँ अब? अरे क्या सच में पापा लेने गए हैं? <laughs> अरे मम्मी मुझे माफ कर दीजिए, ये ये मेरी मिनी स्कूटर आएगी, ये ये। अरे हाँ हाँ सोनम, वो बस लाते ही होंगे।
चलो चलो जाता हूँ, सोनम बेटा तो खुश हो जाएगी। चलो यहीं पर होंगे सब लोग। हाँ हाँ यहीं पर हैं। देखो सोनम सरप्राइज, तुम्हारे लिए मैं क्या लेकर आया हूँ, तुम्हारी मिनी स्कूटर।
अरे अरे वाह, कहीं मैं सपना तो नहीं देख रही हूँ। चलो चलो thank you पापा। अरे वाह कितनी सुंदर है, इसको तो मैं सपना देखती थी। <laughs> कितनी सुंदर है। अब मैं अपने सारे दोस्तों को दिखाऊंगी अपनी स्कूटर। ये चलो मैं जाकर बैठ कर देखती हूँ। अरे वाह कितना अच्छा है। और फिर यहाँ पर सोनम अपने नई स्कूटर पर बैठ जाती है। अरे वाह कितना अच्छा चलता है ये। Papa mummy thank you, thank you so much.
अरे वाह सोनम की स्कूटी कितनी अच्छी है, कितने अच्छे से चल रही है। अरे सोनम बेटा ध्यान से।
अरे हाँ हाँ सोनम, वैसे अच्छी क्यों नहीं होगी, गिफ्ट मैंने जो दिया है। हाँ, हाँ।
अरे हाँ हाँ सोनम के पापा, लेकिन आइडिया किसका था? हम्म, ये तो मेरा क्रेडिट कभी भी नहीं देते हैं मुझे।
अरे भाई पर लाया तो मैंने है ना।
ये <laughs> स्कूटर सोनम स्कूटर। <laughs> अरे सोनम श्याम को भी बिठा लो, देखो कितना ज्यादा खुश हो गया वो स्कूटर देखकर, उसे भी बिठा लो। अरे नहीं मम्मी, मेरे पास टाइम नहीं है, मैं अपने दोस्तों के पास जा रही हूँ अपने स्कूटर दिखाने के लिए। श्याम को मैं बाद में बिठा लूंगी, ठीक है ना? चलो मैं जाती हूँ जल्दी से। Bye bye mummy, bye bye पापा, thank you आप दोनों का। <laughs> सोनम स्कूटर। <laughs> अरे श्याम बेटा मुझे माफ कर दो, कोई बात नहीं, वो आ जाएगी ना तब तुम सवारी कर लेना अच्छे से। बेचारा श्याम। अरे नहीं दीदी ऐसा कुछ नहीं है, श्याम तो ऐसे ही रोने लगता है। <laughs>
अरे श्याम तुम्हारे लिए भी बोलो तो मैं एक स्कूटर ले आता हूँ अच्छी वाली। <laughs>
अरे ये चिंकी कहाँ पर गई, मुझे तो मिल ही नहीं रही है। चलो तालाब के पास जाकर देखती हूँ, वहीं पर बैठी होगी ये लड़की। चलो जाती हूँ जल्दी से। और यहाँ पर चिंकी ब्रिज पर बैठी है। अरे मगरमच्छ मुझे खाकर तो दिखाओ तब मैं जानूं। <laughs> ये मगरमच्छ तो कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते हैं मेरा। <laughs> कितना मजा आ रहा है इसे चिढ़ाने में। <laughs> मैं इतने ऊपर बैठी हूँ, थोड़ी ना ये मगरमच्छ मेरा कुछ बिगाड़ सकते हैं। <laughs> आओ आओ। और यहाँ पर मगरमच्छ बहुत ज़्यादा गुस्से में होते हैं और वो वापस पानी में चले जाते हैं। <laughs> देखो तो जरा ये सब मुझसे डर कर कैसे पानी में भाग गए। <laughs>
वैसे इस तालाब में कितने ज़्यादा मगरमच्छ है, देखकर तो डर ही लगता है, लेकिन वो थोड़ी ना मेरा कुछ बिगाड़ सकते हैं, मैं तो ऊपर बैठी हुई हूँ।
<laughs> और फिर यहाँ पर सोनम भी आ जाती है। अरे अरे ये क्या, देखो तो जरा ये लड़की आसमान पर बैठी हुई है, ये ब्रिज पर क्या कर रही है? अरे चिंकी चिंकी सुनो। अरे ये तो सोनम की आवाज है। <laughs> अरे सोनम आओ आओ, तुम भी आओ, बहुत ही मजा आ रहा है यहाँ पर बैठकर, जल्दी आओ। <laughs>
अरे इस लड़की को मगरमच्छ से भरे हुए तालाब के ऊपर बैठकर कौन सा मजा मिल रहा है? बाप रे बाप, ये कितना खतरनाक तालाब है, लेकिन देखो ये तो मुझे ऊपर ही बुला रही है। चलो जाती हूँ, बुला रही है तो जाना ही पड़ेगा। अरे चिंकी तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? कितना हिल रहा है ये ब्रिज, मुझे तो डर लग रहा है कहीं मैं अपनी नई स्कूटी लेकर नीचे ना गिर जाऊं। अरे लड़की भी ना खतरों के खिलाड़ी खिलवा रही है मुझसे।
<laughs> अरे कुछ भी नहीं होगा सोनम, संभल के आ जाओ यहाँ पर।
अच्छा ठीक है मैं आती हूँ। अरे ध्यान से ध्यान से, कहीं मेरी नई स्कूटी न गिर जाए, मगरमच्छ तो इसे चबा कर ढल देंगे।
और यहाँ पर सोनम बहुत ज़्यादा डर रही होती है तालाब को देखकर।
अरे ये क्या, यहाँ पर तो मगरमच्छ भरे हुए हैं पूरे तालाब में। चलो मैं धीरे धीरे चलाती हूँ। अरे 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 चिंकी तुम यहाँ पर कैसे आई हो, मुझे तो बहुत ही डर लग रहा है।
अरे अरे सोनम संभल के।
अरे हाँ हाँ, अरे ये ब्रिज तो कुछ ज़्यादा ही हिल रहा है, चलो जाती हूँ। चलो पहुँच गई। <laughs>
अरे चिंकी देखो, मैं तुम्हें अपनी ब्रांड न्यू मिनी स्कूटी दिखाने के लिए लाई हूँ। अरे क्या ये वही स्कूटी है ना मिनी वाली? अरे वाह सोनम, मुझे भी सवारी कराओ इस पर, मुझे भी कराओ। अरे वाह, मुझे भी बहुत ही दिन से मन कर रहा था, तुमने तो खरीद लिया, वाह वाह क्या बात है। <laughs> ठीक है ठीक है, चलो मैं तुम्हें अपनी स्कूटी की सवारी कराती हूँ। अरे हाँ हाँ चलो चलते हैं, ये बहुत ही मजा आएगा। लेकिन चलो ना थोड़ी देर यहीं पर बैठते हैं, बहुत ही मजा आ रहा है। इन मगरमच्छ को तो देखो कैसे हमें देख के ललचा रहे हैं। <laughs> बहुत ही मजा आ रहा है, तुम भी देखो जरा। अरे चिंकी तुम पगला वगला तो नहीं गई हो? अरे ऐसी कोई बात नहीं है, पहले देखो तो जरा इन मगरमच्छ के पास। अच्छा ठीक है देखती हूँ।
अरे बाप रे, ये मगरमच्छ तो हमारे लिए जैसे बैठे हुए हैं। चलो चलो जल्दी से यहाँ से भागते हैं, मुझे तो बड़ा ही डर लग रहा है। चिंकी तुम पता नहीं यहाँ पर कैसे बैठी हो।
अरे सोनम बस भी कर लो, ये मगरमच्छ हमारा क्या बिगाड़ लेंगे, हम तो इतने ऊपर बैठे हैं, वो तो नीचे हैं। <laughs> तुम तो सच में एक नंबर की डरपोक हो। <laughs> मुझे तो बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा है, ये मगरमच्छ तो हमेशा ही यहाँ पर होते हैं।
अरे हाँ तुम सही बोल रही हो, लेकिन मुझे तो बड़ा ही डर लगता है। चलो चलो चलते हैं यहाँ से,
हमारे मिनी स्कूटर की सवारी करेंगे, सच में बहुत ही ज़्यादा मजा आएगा। <laughs> चलो चलते हैं।
मुझे अच्छे से पकड़ के बैठ गई हो ना, वरना गिर विर गई तो मुझे मत बोलना। <laughs> अरे सोना मैं अच्छे से बैठी हूँ, चलो चलो धीरे धीरे चलाओ, ठीक है ना? अरे हाँ हाँ, लेकिन मुझे बड़ा ही डर लग रहा है, देखो तो जरा कैसे हिल रहा है ब्रिज। अच्छे से पकड़ लेना, देखो तो ये मगरमच्छ कैसे हमारे ताक में बैठे हुए हैं। अरे हाँ तुम सही बोल रही हो, धीरे धीरे चलाओ। अरे अरे क्या चिंकी, पता नहीं तुमने मुझे किस मुसीबत में पकड़ा दिया है। चलो चलो चलते हैं।
अरे सोनम कोई ना, धीरे धीरे चलाओ, उस पार हम जल्दी ही पहुंच जाएंगे। अच्छा ठीक है चलो। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you for watching this video.